आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आप लोग को संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं कि कद्दू का बीज घर पर कैसे तैयार किया जाता है। सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। आप भी बहुत आसानी से अपने घर पर कद्दू के बीज को निकाल सकते हैं और उसकी बुआई कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस बीज में आपको ग्रोथ और पैदावार भी मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, ramkailash दोस्तों, pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करने वाला हूं कद्दू का बीज जो हम घर पर कैसे तैयार कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों आप लोग हम पूरी प्रक्रिया बताऊंगा कद्दू के बीज को तैयार करने का, खेत में किस तरह से हमें इसको तोड़ना होता है और कौन सा कद्दू तोड़ना चाहिए जिससे बढ़िया बीज निकले, और इसको हमें बीज किस तरह से निकालना है और इसे सुखाना किस तरह से है जिससे कि बढ़िया से जमाव हो और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो और इसकी लताएं भी काफ़ी लंबी और काफ़ी घनी होंगी। तो सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक कर दें, ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट जरूर करें। तो दोस्तों जैसे आपको कद्दू की बीज निकालना है तो सबसे पहले आप जब कद्दू की खेती करते हैं तो आपको देखने को मिलता होगा जो पहले बीज निकलेगा, पहले ये फल निकलता है, फूल निकलने के बाद जब फल लग जाता है, पहले यानी कि पहले जो सबसे पहले निकलता है वो बीज हमें कोहड़ा जो कद्दू होता है वो सबसे बढ़िया माना जाता है। उसी का जो है बीज लोग रखते हैं। जो पहली बार जो है कद्दू निकले, जैसे कि एक लताएं हैं, आप कई लता निकलती हैं, कई पौ-, कई पौधे होते हैं, तो हर पौधे में कोहड़ा यानी कद्दू निकलता है। तो जो, अ, पहले एक पौधे में से जो पहले निकलता है ये फल कद्दू का, वो बीज के लिए रखा जाता है। और बीज के लिए रखने का तरीका क्या होता है और ये भी हम बताऊंगा, और इसको किस तरह से बीज निकालना है। तो बीज जो बीज के लिए हमें रखना है कद्दू, यही होता है कि उसको हमें छोड़ देना होता है। बाकी जो कोहड़ा हमारे कद्दू पैदावार होते हैं उसे हम जो है तोड़ लेते हैं, लेकिन जो हमें बीज के लिए रखना होता है उसे छोड़ दिया जाता है, उसी में पड़ा रहता है। पड़े पड़े आपको देखने को मिलेगा कि ये पक जाता है। एक बात ध्यान रखना है, नीचे जो नमी होगी, पानी उन्हें सिंचाई कर रहे हैं तो हल्का क्या है आप उसे थोड़ा ऊंचे स्थान पर रख देना है ताकि पानी वगैरह लगे तो खराब ना हो। वैसे तो खराब नहीं होता, लेकिन नीचे अगर कुछ ईंट वगैरह रख देते हैं या कुछ भी रख देते हैं या हम कोई ऐसा चीज़ रख देते हैं जिससे कि ज़मीन से हल्का उठा रहे, पानी वगैरह ज़्यादा ना लग पाए तो होता है। लेकिन कुछ नहीं रखते तो भी कोई दिक्कत नहीं होता, लेकिन हमें सुरक्षित तरीके से अगर रखना है तो थोड़ा ऊंची स्थान पर रख देना चाहिए इसको। तो क्या है कि जब ये पीलापन आ जाता है। जैसे आप पीलापन देख रहे हैं तो मतलब काफ़ी दिन हो गया इसको तोड़कर रखे हुए हमें। हम भी इसी तरह से कई वर्षों से जो है कद्दू का इसी तरह से बीज निकालते आ रहे हैं और इसमें बढ़िया जो है ग्रोथ देखने को मिलता भी है और ये हमें सस्ता पड़ जाता है। जो हम मार्केट से खरीदते हो काफ़ी महंगा पड़ता है। तो वहाँ जब हल्का पीला होने लगे पौध में ही, जो भी पौध कद्दू का है उसके अंदर अगर हल्का पीला होने लगता है तभी जो है उसको आपको तोड़ लेना है। जो आप कितना खेत में बुआई करना चाहते हैं उसके हिसाब से तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद जो है इसको हमें रख लेना है। रखने के लगभग रख देना है जब आपको बुआई करना है। मान लो कि तीन महीना, चार महीना, दो महीना, जब भी आपको बुआई करना है, इसको छांव में रखना है। तोड़ने के बाद छांव में रख देना है। उसके बाद क्या है कि पूरी तरह से अभी देख पाएंगे हमने इसको छांव में रखा था, पूरी तरह से तैयार हो चुका है। तो इसका हमें बीज किस तरह से निकालना है ये भी हम तरीका आपको बताऊंगा। तो इसके लिए क्या है, हमें इसे काटना होगा। काटने के बाद हमें एक कपड़ा भी लेना होगा। तो इसको हमें काटना किस तरह से है देखिए, यहाँ से जो है हमें काट देना है। आपको दोस्तों हम काट कर पूरा और बीज निकालने का तरीका, और ये सूखना, सूखा हुआ होना चाहिए, यानी कि आप जब पौधे वहां से निकालेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि सूख जाता है, यानी कलर इसका बदल जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जो बड़ा कद्दू होता है, जो पहले पैदावार होता है ना, वो बीज के लिए काफ़ी बढ़िया माना जाता है। हमने देखा है लोग वैसे भी बीज रख देते हैं जो बाद में निकलता है तो ठीक रहता है, लेकिन सबसे बढ़िया ग्रोथ चाहते हैं, अच्छा पैदावार चाहते हैं, तो आपको चाहिए कि वही जो सबसे पहले निकलता है कद्दू, उसी को आपको लेना है। तो दोस्तों हमने इसको काट दिया है। अब काटने के बाद इसको हम निकालते हैं, देखिए। और इसकी सब्जी भी बनेगी, ऐसा नहीं कि खराब हो जाएगा, ये बिल्कुल खराब नहीं। ये देखिए ये बीज है, इसकी प्रक्रिया पूरी समझ लेना है। अगर कहीं भी मिस्टेक कर दिए तो आपको आ, समझ में नहीं आएगा। देखिए बीज निकाल रहे हैं हम। बीज निकालने के बाद हमको जो ये बचेगा इसको फेंकना भी नहीं है, इसकी सब्जी बन जाती है। सब्जी बहुत बढ़िया और स्वादिष्ट बनती है, पके हुए कद्दू का भी। तो ये बीज जो है निकालने के तरीके यही हैं। आप देख पाएंगे भी बीज कितने बढ़िया बीज हैं, पूरी तरह से पक चुका है। और याद रहे, जो भी आपको कद्दू का बीज लेना है, निकालना है बुआई करने के लिए, उस कद्दू को पौध में रख देना है। जब हल्का पीला हो जाता है तभी उसकी आपको तोड़ाई करना है। और ऐसे भी नहीं रखना, इसको धूप में कितना दिन सुखाना है ये भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि इसको अगर हम ऐसे छोड़ देते हैं ना धूप में, तो क्या होगा, इससे चिड़िया जो है खा जाएंगी जो भी आपके बीज है, आपको एक भी बीज नहीं मिलेगा। तो इसका तरीका भी आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है।
तो इसमें दोस्तों जितने भी बीज हैं हमने सब बीज को निकाल लिए हैं। देखिए ये पूरी तरह से जो है बीज निकल चुका है। और ये देखिए तो दोस्तों ये बीज निकालने के बाद हम सभी बीज निकाल लेते हैं, जितने भी हैं दोनों में से देख लीजिए, भर भर के बीज निकल रहे हैं। और इसमें से कुछ जो हैं पट पर होंगे, यानी जिसमें पौधे नहीं निकलेंगे तो उसे हमें बाद में निकाल देना है सुखाने के बाद। और ये सुखाने का सही तरीका क्या है जिससे इसे चिड़िया भी ना खाएं और हमारा जो भी बीज है सुरक्षित रहे। तो उसके लिए क्या है, हमें इसको ऐसे कर लेना है, इस तरह से इसको फैला देना है। फैलाने के बाद तो दोस्तों हमें क्या करना है कि इसको इस तरह से गांठ मार देना है, ऐसे ऐसे करके इसे गांठ मार देना है। गांठ मारने के बाद इसको ऐसे करके इस तरह से करके फिर धूप में रखना है। तो इससे क्या है कि चिड़िया जो है इसको नहीं खाएंगी और जो ये आप रहेगा सुरक्षित रहेगा। इसको या क्या है धूप में रख देना है। धूप में रखने के बाद ये तीन दिन या चार दिन बाद सूख जाएगा। जब सूख जाता है तब इसको जो है हमें निकाल लेना है। तो जब ये सूख जाता है दोस्तों, वो उसका भी मैं आपको वीडियो बनाऊंगा अगर आप लोग चाहते हैं। और इसका बीज का जमाव किस तरह करना है, अगर ये भी आप चा-, जानना चाहेंगे तो हमें नीचे कमेंट जरूर करना, हम जो है इसको बना देंगे। तो इसी तरह से आपको लगभग चार से पाँच दिन रख छोड़ना है, फिर ये सूख जाता है। फिर जो है आप इसको जो है बीज को लेकर के इसको जमाव करके इसकी जो है बुआई कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। थैंक दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।